अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आप लोग की दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोग के साथ बात करने वाली हूँ कि अपने hibiscus के प्लांट में रिपॉटिंग के बाद कौन सा सही टाइम होता है fertilizer देने का, खाद पानी देने का, किस तरह से देना है, क्या देना है, क्या नहीं देना है, आपके प्लांट के ग्रोथ के लिए कौन सा fertilizer अच्छा है और कौन सा सही टाइम है रिपॉटिंग के बाद अपने प्लांट में fertilizer देने का, तो वो सब बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अभी मुझे अपने hibiscus के प्लांट को रिपोर्ट किए हुए एक से डेढ़ महीना हो गया है और ये सही टाइम है इसमें फिर से खाद पानी fertilizer देने का, क्योंकि जो fertilizer आप रिपोर्टिंग के टाइम अपने प्लांट में देते हैं वो आपके जो प्लांट है वो अपनी रूट्स के ग्रोथ के लिए उसको यूज़ कर लेता है और एक से डेढ़ महीने बाद आप फिर से उसमें fertilizer, खाद पानी ये सब चीज़ें देना ज़रूरी होता है आगे की ग्रोथ के लिए। तो फ्रेंड्स, आज मेरे प्लांट को रिपोर्ट किए मुझे एक डेढ़ महीना हो गया है और रिपोर्टिंग के टाइम fertilizer, खाद पानी देने के बाद अब मैं फिर से अपने प्लांट में खाद दूंगी। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स कि मेरे जो प्लांट है उसकी ग्रोथ अभी भी अच्छी है, बट इसकी और अच्छी ग्रोथ के लिए आपको टाइम टू टाइम fertilizer अपने प्लांट में देना ज़रूरी होता है और जितना टाइम टू टाइम आप fertilizer देंगे आपकी फ्लावरिंग, आपके प्लांट की ग्रोथ बहुत अच्छी होती जाएगी। एंड फ्रेंड्स, इससे पहले हम लोग की बात करें कि मैं अपने प्लांट में कौन सा fertilizer, क्या खाद पानी देने वाली हूँ, उससे पहले मैं एक चीज़ और डिस्कस करना चाहूँगी कि जैसे बहुत लोग कहते हैं कि जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो गुड़हल का प्लांट बहुत अच्छी फ्लावरिंग नहीं दे पाता है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग नहीं होती है गुड़हल के प्लांट में। तो ये बात सच है फ्रेंड्स कि hibiscus का जो प्लांट है वो बहुत ज़्यादा गर्मी में बहुत अच्छे flowers नहीं दे पाता है। और इसका कौन सा सही टाइम है जब बहुत ज़्यादा अच्छी फ्लावरिंग आपको आपका hibiscus का प्लांट देता है? तो फ्रेंड्स, जो रेनी सीज़न होता है, रेनी सीज़न के स्टार्ट से लेके विंटर सीज़न के शुरुआत के कुछ टाइम तक आपका जो hibiscus का प्लांट है वो बहुत अच्छी फ्लावरिंग देता है। अगर आप लोग ने नोटिस नहीं किया है तो इस सीज़न आप लोग ज़रूर नोटिस कीजिएगा कि रेनी सीज़न के स्टार्टिंग से विंटर सीज़न के स्टार्टिंग तक बहुत अच्छी फ्लावरिंग आपके hibiscus के प्लांट में आप लोग को देखने को मिलेगी। और यही टाइम होता है जब आपके प्लांट में बहुत ज़्यादा अच्छी फ्लावरिंग होती है, क्योंकि जब गर्मी का टाइम होता है तो थोड़ा सा फ्लावरिंग में थोड़ा सा कमी आ जाती है। एंड एक चीज़ और मैं आप लोग को बताना चाहूँगी, जब बहुत ज़्यादा गर्मी आप लोग के यहाँ पड़े तो आप लोग क्या करें ना कि अपने पॉट को डायरेक्ट जो ज़मीन पे ना रखें, या तो आप लोग कोई स्टैंड ले लें। अगर आप स्टैंड नहीं रख सकते हैं तो जो बोरी आती है, जूट की जो बोरी आती है, आप वो भी अपने प्लांट के पॉट और ज़मीन के बीच में रख सकते हैं। पॉट को उस पर रखें, डायरेक्ट ज़मीन पे ना रखें कि जो ज़मीन की जो गर्मी है वो आपके पॉट में ना जाए, आपके प्लांट तक ना पहुँचे। तो गर्मी में थोड़ी सी care आपको करनी पड़ती है अपने hibiscus के प्लांट की। और बाकी फ्लावरिंग तो गर्मी में होती ही है, लेकिन जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है तो थोड़ा सा फ्लावरिंग में कमी आ जाती है। तो फ्रेंड्स, अब मैं आप लोग को बताती हूँ कि आपको कौन सा fertilizer अपने प्लांट में देना है रिपोर्टिंग के एक से डेढ़ महीने के बाद। तो सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा पॉट में से soil बाहर कर लेंगे और उसके बाद जो फर्स्ट मैं fertilizer देने वाली हूँ वो है सिंगल सुपर फॉस्फेट। ये मैंने एक चम्मच भर के लिया है और ये आपके रूट्स की ग्रोथ में हेल्प करता है और दूसरी चीज़ आपके प्लांट में जो कलियाँ लगी होती है उनको भी झड़ने से रोकता है। दूसरा हमारा जो fertilizer है वो है बोन मिल और यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच बोन मिल लिया है। ये भी आपके रूट्स और लीव्स दोनों की ग्रोथ में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। And friends, bone meal slow release fertilizer है जो कि hibiscus के plants को बहुत पसंद होता है। बट बहुत लोग होते हैं जो कि बोन मिल नहीं डालना चाहते हैं, नहीं डालते हैं अपने plants में। तो जो लोग अपने प्लांट में बोन मिल नहीं डालना चाहते हैं वो आप डीएपी भी यूज़ कर सकते हैं बोन मिल की जगह। और डीएपी की क्वांटिटी आपको उतनी रखनी है जितना आपके पॉट का साइज़ है। अगर आपके पॉट का साइज़ 12 इंच है तो आप बस 12 दाने ले लें डीएपी के, 8 इंच है तो सिर्फ 8 दाने ले लें डीएपी के। इस तरह से आपको डीएपी का यूज़ करना है अपने प्लांट में। एंड फ्रेंड्स, लास्ट में आपको अपने प्लांट में वर्मी कंपोस्ट डालना है। उसकी जगह आप गोबर की खाद भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट लिया है। ये भी आपकी प्लांट के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। एंड बस फ्रेंड्स, उसके बाद आपने जो soil अपने प्लांट में से निकाला था उसको वापस पॉट में डाल दें। एंड लास्ट में फ्रेंड्स, आपको अपने प्लांट में वाटरिंग ज़रूर करनी है। आ, कोई भी fertilizer आप अपने प्लांट में डालते हैं तो वो आपके प्लांट में हीट प्रोवाइड करता है, जिससे अपने प्लांट को सेफ रखने के लिए आपको पानी डालना बहुत ज़रूरी है। तो कोई भी fertilizer डालने के बाद आप अपने प्लांट में पानी ज़रूर डालें। एंड फ्रेंड्स, उसके अलावा एक चीज़ और है कि जैसे कि अगर आपके प्लांट में फर्टिलाइज़र्स डालने के बाद भी येलो लीव्स की प्रॉब्लम ख़त्म नहीं होती है तो ये बहुत अच्छा सॉल्यूशन है। यहाँ पे मैंने एक लीटर पानी लिया है और इसमें मैं सिर्फ आधा चम्मच कॉफ़ी का डालूँगी। एंड ये आपके येलो लीव्स की प्रॉब्लम को ख़त्म करने में बहुत हेल्प करता है। तो आधा चम्मच कॉफ़ी लेके मैं इसको अच्छे से पानी में मिक्स कर दूँगी। एंड इसको आपको तब डालना है जब आपने जो fertilizer दिया है, वाटरिंग की है, उसके बाद जब एक आध दिन में आपका जो वाटर है वो सूख जाए, थोड़ा सा आपकी जो ऊपर की soil की लेयर है वो सूख जाए, तब आपको फिर से ये डालना है। उसी दिन ना डालें, अगले दिन आप इसको डाल सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये मेरे जो प्लांट की ग्रोथ है ये ट्वेंटी डेज़ के बाद की है। मेरे fertilizer डालने के बाद ये वीडियो मैंने बहुत दिनों तक शूट करके रखी हुई थी कि मैं आपको इसका अपडेट भी इसी वीडियो में दे दूं। तो देखिए ये ट्वेंटी डेज़ बाद का मैं आपको अपडेट दे रही हूँ। एंड माशाल्लाह फ्लावरिंग देखिए मेरे प्लांट में बहुत अच्छी है, प्लांट की ग्रोथ भी मेरी बहुत अच्छी हो रही है और वो फर्टिलाइज़र्स आपको ज़रूर हेल्प करेंगे आपके प्लांट की ग्रोथ में। आप मेरे प्लांट में ही देख सकते हैं कि कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है फर्टिलाइज़र्स डालने के बाद से। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा। और अगर ऐसे बहुत सी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस प्लांट से रिलेटेड देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा एंड अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी बहुत सी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।